सब को आती नहीं और मेरी जाती नहीं ये डायलोग भला कोई कैसे भूल सकता है ये डायलोग है साल 2014 में आई फिल्म हीरो पंदी का जिसमें टाइगर श्रॉफ का दमदार आक्शन और डांस मूव देखने को मिला था ये फिल्म टाइगर श्रॉफ और कृती सेनन की डेब्यू जा रहा है तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि इस फिल्म में कौन से गाने रीक्रीयेट किये जाएंगे अगर आप भी इन बातों को जानना चाते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रहें साथी इस दमदार आक्टर के लिए आप हमारी की गई है जो की बॉक्स ओफिस पर पूरी तरह चाच चुकी हैं आपको बता दे कई शेहरों में सिनमा घर बंद होने के बावजूद भी इस फिल्म ने दस दिनों में बॉक्स ओफिस पर देर सो करोड से जादा की कमाई कर ली है लेकिन ऐसे में अब बागी तीन को लेकर टाइगर श्रॉफ अपनी अफकमिंग मूवी हीरो पंती 2 के साथ जल्धी बॉक्स ओफिस पर नजर आने वाले हैं जी हां आपने सही सुना टाइगर श्रॉफ जल्धी सिनमा घरों में हीरो पंती के पार्ट 2 के साथ नजर आने वाले हैं जब से इस फिल्म की ओफिशिल एन टाइगर श्रॉफ और कृती सेरिन के रोमैंस को भी काफी हद तक पसंद किया गया था। फिल्म को दर्शकों द्वारा जितना प्यार मिला उतना ही प्यार फिल्म के गानों को भी दिया गया। फिल्म में सबसे फेमस सॉंग रहा था विसल बजा। यही सॉंग बेहदी चार्ट बस्टर सॉंग रहा था जिसके बाद एक बार फिर से इस सॉंग को हीरो पंती के पार्ट टू में लाया जा रहा है। आपको बता दे सॉंग को मंजीत सिंग, नीडी कौर, बादशा और रफ्तार ने आवाज दी थी। इस सॉंग में टाइगर शॉंग का बहतरीन डांस मूव देखने को मिला था। वही सॉंग में उनका साथ दिया था कृती सेनन ने, जो कि फिल्म में भी साथ देती नजराई थी। यही वज़ा है कि हीरो पंती पार्ट टू में इस गाने को फिर से लेकर आने की तैयारी की जा रही है। अधाकारा नजर आ सकती है। इस फिल्म को एक बार फिल्म को डिरेक्ट करने वाले हैं बागीतीन के डिरेक्टर एहमद खान, एक बार फिर से यह फिल्म एहमद खान की डिरेक्शन तलेब बनने जा रही है। आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही। बॉलिवोड इंडास्ट्री से जुड़िया सी और खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।